औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my students. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमली ज़िंदगी में जब हमें किसी प्रॉब्लम या कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है या मसाइल जो हमारे ज़िंदगी में आते रहते हैं, तो उनके लिए मैं सजेस्ट करता हूँ कि मल्टीपल प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच। तो ये मल्टीपल प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच क्या करता है, हमारे हमारे जहन को तेज़ तर बना देता है। तो हम किसी भी मसले को, किसी भी प्रॉब्लम को बखूबी और आसानी के साथ हल कर सकते हैं। हो सकता है कोई अप्रोच इस प्रॉब्लम को हल करने में कामयाब ना हो, तो आदमी के पास दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और बहुत सारे मेथड्स होते हैं, because a problem has hundreds of solutions. तो इसी चीज़ को लेकर हम आज Converse Pythagoras Theorem लेते हैं। इससे पहले मैं ये मान लूँ कि जितने भी Mathematics के शायकीन हैं, मेरे हाज़रीन हैं या नाज़रीन हैं, तो उनसे ये गुजारिश है कि मेरे ख्याल में वो वाकिफ़ होंगे सिमिलैरिटी से, और जो बेसिक Pythagoras Theorem है, in any right angle triangle the square on the hypotenuse is equal the sum of the squares on other two sides. तो उसी का आज हम कन्वर्स लेंगे, वो हो गया है आज तक, तो आज आज हम Converse Pythagoras Theorem लेंगे। इसकी स्टेटमेंट है, in the triangle if square of one side is equal to the sum of the squares on other two sides, then the angle opposite to the first side is a right angle. मान लीजिए कि हमारे पास एक राइट एक ट्रायंगल है, सिंपली एक ट्रायंगल दी हुई है, इसका नाम मैं रख लेता हूं ए बी सी। तो जो गिवन है हमारे पास, दिया हुआ क्या है हमारे पास, गिवन क्या है, a triangle A B C, a triangle A B C in which square of one side, usually the longest side होगा एक side, is equal to sum of the squares of other two sides, say AB square plus BC square. This is given. We have to prove that the angle opposite to this first side, जिसका हमने square ले लिया AC, that will be a right angle. So we have to prove that angle ABC is equal to 90 degree, means right angle.
जब हम कोई सॉल्यूशन कर लेते हैं तो इसके लिए कुछ प्रीवियस नॉलेज चाहिए कि उसके पास प्रीवियस नॉलेज क्या है, तो कंस्ट्रक्शन उसी के हिसाब से हम लेते हैं। मसलन किसी थ्योरम को प्रूव करने के लिए कोई कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए कि हमें मेवा उतारना है एक पेड़ से, अगर ये मेवा इतना ऊंचा है कि आदमी हाथ लगाकर इसको नीचे ला सकता है तो कोई और चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है। यही वजह है कि कभी कभी हमें कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। लेकिन अगर ये थोड़ा ऊपर है तो थोड़ा सा कुछ हाइट देनी पड़ती है, कोई स्टूल लगाकर, कोई मेज़ लगाकर, अच्छा वो मेवा उतार सकता है। अगर ये और ऊंचा होगा तो एक सीढ़ी लानी पड़ेगी, तो सीढ़ी के ऊपर जाना पड़ेगा। या अगर और ऊंचा है तो उसके लिए कोई लाठी वगैरह उठाकर नीचे गिराना होगा। तो ये सभी चीज़ें जो हम कर लेते हैं इसको कंस्ट्रक्शन बोलते हैं। काम तो एक ही करना है, मेवा उतारना है, तो इसलिए यहाँ प्रूफ करने के लिए अलग अलग कंस्ट्रक्शन हम कर लेते हैं। मान लीजिए हमने, हमारे पास एक ट्रायंगल है ए बी सी, जिसमें दिया हुआ है A C square is equal to A B square plus B C square. अब कैसे हम साबित कर लेंगे कि ये एंगल 90 है। हम एक और ट्रायंगल बना लेंगे, लेकिन इस बार ये ट्रायंगल हम डेफिनेटली राइट ट्रायंगल ही बना लेंगे। डी ई एफ, ये राइट ट्रायंगल बना लेंगे हम। एक चीज़ यहाँ कर लेंगे, जितना ये बी सी लंबा है उतना ही हम ए ई एफ ले लेंगे, जितना ए बी लंबा है उतना ही हम डी ई लेंगे, और इस चीज़ को हम ज्वाइन कर लेते हैं। Draw triangle, draw right triangle D E F, draw a right triangle, right triangle D E F such that D B C is equal to E F and A B is equal to D E। यानी ये डी उतना ही लंबा लेंगे जितना ए बी है और ई एफ उतना ही लंबा लेंगे जितना बी सी है। ज्वाइन डी एफ, डी एफ को ज्वाइन कर लेंगे। अब हम प्रूफ कर लेते हैं। ये जो हमने कंस्ट्रक्शन की यहाँ तो हमने जानबूझ कर एक राइट ट्रायंगल ले ली। In right triangle D E F, जो हमने राइट ट्रायंगल ले ली D E F, right angled at E, right angled at E. By Pythagoras theorem D F square is equal to DE square plus EF square by Pythagoras theorem. और यही DF square, this DF square is equal to, जो ये डी हमारे पास है it is equal to AB, so replace DE by AB. तो डी के बदले हम ए बी लिखते हैं यहाँ square, D square is equal to AB square because length of AB is equal to length of DE. And EF जो है इसकी लेंथ BC के बराबर है, so replace EF by BC, this is BC square. ये कैसे हमने किया? बाय कंस्ट्रक्शन। हमने ऐसी ही कंस्ट्रक्शन की है जहां हमने DE को ले लिया है AB के बराबर और EF को ले लिया है BC के बराबर। इसका नाम हम फर्स्ट रख लेते हैं, बट ये दिया हुआ है हमारे पास AC square is equal to AB square plus BC square. इसका नाम हम सेकंड रख लेंगे, पर this is given, it is given. तो एक चीज तो हमने प्रूव कर दी कि DF square is equal to AB square plus BC square, और दूसरी चीज जो है वो दिया हुआ है कि AC square is equal to AB square plus BC square. From first and second, इन दो को मिलाकर from first and second we get DF square is equal to AB square plus BC square, AC square is equal to AB square plus BC square. So both these quantities are same. So from first and second DF square is equal to AC square. Since DF and AC both are positive, means they have some length, they are not negative. So we can easily remove squares and get positive quantities. DF is equal to AC. यानी ये दो साइड भी हमने बराबर कर दिए कि DF साइड जो है वो AC के बराबर है। अब इसके तीन साइड और इसके तीन साइड आपस में बराबर हो गए, means they are congruent now. Now triangle DEF congruent triangle ABC. क्या है congruent? Because AB is equal to DE construction, BC is equal to EF construction and DF is equal to AC proved. ये तो हमने प्रूव कर दिया। अब ये कॉन्ग्रुएंट हो गई because of SSS congruency.
When two triangles are congruent, their corresponding parts are equal. So angle ABC is equal to angle DEF. Both are equal sides. जैसे AC is equal to DF. तो जो एंगल AC के मुकाबल में है, जैसे एंगल ABC, वो बराबर होगा जो इस DF के मुकाबल में है, दैट इज DEF। और DF एंगल जो वो पहले से हमने क्या बनाया है 90, इसलिए ये 90। But angle DEF is equal to 90 degree, ये तो हमने कंस्ट्रक्शन की है पहले से ही। When this is 90 तो ABC भी 90 ही है, तो हमारा आंसर आ गया लास्ट पे, hence angle ABC is equal to 90 degree, hence theorem is proved. तो एक मेथड तो हमने ऐसे किया कि हमने हमारे पास ट्रायंगल दी हुई थी कि हाइपा एक, एक साइड का स्क्वायर, दो sum of two other squares of some other, in a triangle the square on one side is equal to sum of the squares on other two sides. Prove करना था that the angle opposite the first side is a right angle. हमने ट्रायंगल ही बना ली राइट एंगल पहले, और दो साइड उसको इक्वल ले लिया, तीसरे को जोड़ दिया, फिर हमने प्रूव कर दिया कि वाकई ये एंगल भी 90 ही है। अब इसका एक और प्रूफ हम लेते हैं। एक और प्रूफ लेने के लिए क्या करेंगे हम, कंस्ट्रक्शन चेंज कर लेंगे तो दूसरा प्रूफ आएगा हमारे पास। लेकिन ये प्रूफ के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास एक प्रीवियस नॉलेज हो। तो उसके लिए क्या करते हैं हम, ऐसे कर सकते हैं हम कि ये ट्रायंगल है हमारे पास ए बी सी, इसमें दिया हुआ है कि A C square is equal to A B square plus B C square, और साबित करना है कि ये एंगल जो है दिस इज 90। हम कंस्ट्रक्ट करते हैं, draw D B perpendicular on A B, draw D B, या नाम रखेंगे D, D B perpendicular on A B such that इन दो की लेंथ यकसा रख लेंगे, such that D B is equal to B C. फिर इसको ज्वाइन कर लेते हैं, ज्वाइन ए डी, join AD. यानी हमने क्या किया, ड्रॉ ए बी, हमने डी बी को ड्रॉ किया परपेंडिकुलर ए बी के, 90 बना लिया हमने, ये जानबूझकर बना लिया हमने ये 90। Side that D B is equal to B C, ये दो साइड बराबर रख लिए, फिर ए डी को ज्वाइन कर लिया। अब प्रूफ कर लेंगे, ये दो ट्रायंगल ले लेंगे, in triangle A B D and triangle A B C, ये दो जो ट्रायंगल हमारे पास हैं इनमें ले लेंगे, देखेंगे। अगर हम इस वक्त देखेंगे हम पाएंगे कि D B is equal to B C, एक ही चीज दिया हुआ है, दूसरी चीज कि ए बी कॉमन है और कोई चीज यहां बराबर नहीं है। जब तक न तीसरा चीज हमारे पास आए, कोई कॉन्ग्रुएंसी की कोई प्रॉपर्टी आ जाए, तब तक हम इनको कॉन्ग्रुएंट नहीं कर सकते हैं। अब कैसे कर लेंगे, हम ले लेंगे मसलन यह वाली triangle, in right triangle A B D by Pythagoras theorem A D square is equal to A B square plus D B square by Pythagoras theorem, call it as first. या अभी हम यहां ही इसके वैल्यूज देते हैं, और A D square is equal to A B square को रहने देंगे, डी बी के बदले बी सी लिखेंगे, because D B is equal to B C, B C square. अब इसका नाम फर्स्ट रख लेते हैं, बाय कंस्ट्रक्शन लिखेंगे या लिखेंगे because D B is equal to B C, या लिखेंगे बाय कंस्ट्रक्शन। बट लेकिन जो दिया हुआ है हमें that is A C square is equal to A B square plus B C square. एक तो इसको सेकंड नाम रख लेंगे और यहां लिखेंगे it is given from first and second, from first and second. Right hand sides of both the equations are equal, AB square plus BC square, AB square plus BC square. It implies that AD square is equal to AC square. This implies AD square is equal to AC square. Taking positive square root, we will get AD is equal to AC.
तो AD आएगा हमारे पास AC। अब हमारे पास ये साइड आ गया इस साइड के बराबर। अब ये दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे कॉन्ग्रुएंट? क्योंकि इनके तीनों साइड आपस में बराबर है। Triangle ABD congruent triangle ABC, S S S congruency. कैसे? एक तो कॉमन है इनमें ये ए बी, इस ट्रायंगल का भी साइड है, इस ट्रायंगल का भी साइड है। दूसरा कि DB is equal to BC हो गए दो दो साइड बराबर। और तीसरा तो हमने प्रूव कर दिया कि AD is equal to AC। So the three sides of this triangle ABD are equal to the three sides of the triangle ABC. So these two triangles are congruent by SSS congruency method. So अब चूंकि ये दो साइड बराबर हैं, जो इनके मुकाबल के एंगल्स होंगे वो बराबर होंगे। तो एंगल ABC जो आएगा हमारे पास, ये वाला एंगल, ये इस एंगल के बराबर आएगा, एंगल ABD, जिसको हम CPCT लिखते हैं, corresponding parts in congruent triangles या corresponding parts of congruent triangles. लेकिन ये वाला तो पहले से हमने परपेंडिकुलर डाल रखा है, 90 ले लिया है, बट या यहां लिखेंगे angle ABC is equal to 90 और यहां लिखेंगे because angle ABD is equal to 90, जो हमने कंस्ट्रक्शन में लिया है DB perpendicular on BC। तो एक दूसरे मेथड से भी हमने ये प्रूव कर दिया, या थोड़ा सा मॉडिफाई हम इसी मेथड को कर सकते हैं, स्लाइटली मॉडिफाई भी कर सकते हैं, उस तरीके से भी हम इसका प्रूफ ले सकते हैं। मसलन थोड़ा सा मॉडिफाई करके अगर हम ये हमारे पास एक ट्रायंगल दी हुई है, मान लीजिए हम यहां पर 90 बना लेते हैं, ड्रॉ एक कंस्ट्रक्शन ले लेंगे हम, draw DA, DA perpendicular on AB, draw DA perpendicular on AB such that D A is equal to B C, D A is equal to B C और join A this, join D B. तो जो हमने इसे पहले किया और ये किया, शक्ल सूरत में ये डिफरेंट लग रहे हैं। रूल तो फायदा तो एक ही होगा, लेकिन शक्ल सूरत में डिफरेंट लग रहे हैं। तो प्रूफ, पहले ये ट्रायंगल लेंगे, ये तो हमने राइट ट्रायंगल बना ली। In right triangle D A B, D B square is equal to A B square plus A D square. क्यों? By Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem. और this D B square is equal to A B square, इसको रहने देंगे, कॉमन वाले साइड को रहने देंगे। ए डी, ए डी के बदले बी सी लिखेंगे तो ये आएगा बी सी स्क्वायर। एक तो नाम फर्स्ट लिखेंगे और यहां लिखेंगे वजह, हमने ए डी के बदले बी सी क्या लिखा, ए डी के बदले बी सी बाय कंस्ट्रक्शन। ये तो कंस्ट्रक्शन ने कहा कि ए डी, ए डी हमारे पास बी सी के बराबर है, बट लेकिन given is AC square, it is equal to AB square plus BC square, it is given. So from first and second, इन दो को मिलाकर हम देखते हैं कि इनके राइट हैंड साइड्स आपस में बराबर हैं। पहले में भी डी बी स्क्वायर भी बराबर है A B square plus B C square, and A C square is always also equal to A B square plus B C square. This implies D B square is equal to A C square. तो डी बी स्क्वायर आ गया बराबर ए सी स्क्वायर के। टेकिंग पॉजिटिव स्क्वायर रूट्स, क्योंकि quantities here are positive, so D B is equal to A C. तो ये वाला साइड इस साइड के बराबर आ गया। देयरफॉर ट्रायंगल, अगर ये वाली ट्रायंगल लेंगे D A B, D A B congruent बनेगा ए बी सी का, ट्रायंगल ए बी सी या C B A, C B A एस एस एस, यानी सबसे पहले हमारे पास डी बी ए सी के बराबर, डी यहाँ सी यहाँ, ये वाला और ये वाला बराबर होगा। तो ए पर 90 ये ये बी पर 90, तो फिर यहाँ बचा बी और यहाँ बचा ए, तो ऐसे हम इनको जोड़ सकते हैं कि कौन एंगल कहाँ कहाँ फिट हो जाएगा। यहाँ पर ये 90 था, तो जब ये ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स आपस में बराबर होंगे। तो एंगल ए बी सी जो आएगा, angle A B C that is equal D A B, angle D A B C P C T corresponding parts, क्योंकि ये वाला पार्ट इस पार्ट के बराबर यानी डी बी ए सी के बराबर, और ये तो हमने पहले से ही ले लिया कि A D is equal to B C, और ये वाला कॉमन है। अगर कॉमन के अपोज लेना पड़ेगा तो ये एंगल इस एंगल के बराबर आएगा, अगर इन दो के अपोजिट लेना पड़ेगा तो यहाँ इसके अपोजिट ये वाला एंगल और इसके अपोजिट ये वाला एंगल, और अगर हम फिर रह गया ये एंगल और ये एंगल, या मान लीजिए ये साइड और ये साइड बराबर हैं, D B is equal to A C, तो इसीलिए मैंने ले लिया ए सी के अपोजिट एंगल है एंगल ए बी सी और डी बी के अपोजिट एंगल है डी ए बी। इस उन्हीं को बोलते हैं C P C T, corresponding parts in congruent triangles. और angle A B C is equal to D A B तो हमने जानबूझकर 90 लिया है, परपेंडिकुलर डाला है 90 degree, because angle D A B is equal to 90 degree. So I showed this theorem through three different methods. Now अब हम आगे बढ़ते हैं, टाइम की किल्लत होती है यहाँ पर, लिहाजा एक चीज़ हमें मजबूर करते हैं सोचने में कि आया ए सी स्क्वायर अगर हमने लिखा A B square plus B C square, यहाँ ट्रायंगल मैं बना के ही रख लूँगा, अगर ये राइट ट्रायंगल है, मान लेते हैं ये राइट ट्रायंगल है, तो उसमें से हमने प्रूव करके रखा है कि ए सी स्क्वायर जो होता है A B square plus B C square. लेकिन अगर हम जनरल हम लेंगे तो और दो प्रॉपर्टीज भी हमारे पास आएंगी कि ए सी स्क्वायर कभी लेस देन होगा A B square plus B C square, और ए सी स्क्वायर ग्रेटर देन भी आ सकता है A B square plus B C square.
अगर ये पॉसिबिलिटी है तो जो ए सी के मुकाबल में जो एंगल होगा that will be 90, angle A B C is equal to 90 degree. अब अगर ये पॉसिबिलिटी है कि ये वाला छोटा आएगा, ये दो बड़े होंगे, तो एंगल ए बी सी जो होगा, ए सी के मुकाबले वाला एंगल जो होगा that will be acute, will be acute angle. जहां पर इसका स्क्वायर इन दो स्क्वायर से छोटा होगा तो एंगल विल बी एक्यूट। अगर ये बड़ा होगा ए सी स्क्वायर, अगर ये वाला बड़ा होगा, खींच कर होगा, स्क्वायर, स्क्वायर इसका बड़ा होगा इन दो स्क्वायर से, angle A B C will be obtuse angle, will be obtuse angle. लेकिन इसे पहले चेक ये करना पड़ेगा वेदर ट्रायंगल इज पॉसिबल। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, because the sum of any two side triangle is together greater than the third side. तो यहां एक और चीज सामने आ गई कि अगर ये बराबर है तो ये एंगल 90 बनेगा, अगर ये छोटा है तो एक्यूट, अगर ये बड़ा है तो ऑब्ट्यूज। अब क्या करेंगे, अगर इनको बराबर लाने की हम कोशिश कर लेंगे, ए सी स्क्वायर जो है इस सूरत में अगर इसको बराबर करने की कोशिश करेंगे तो क्या प-, ये चूंकि बड़ा है ये छोटा है, बड़े में सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, A B square plus B C square, triangle ऐसे होगी acute, A B and C, यहां डी डालेंगे तो कितना काटना पड़ेगा कि ये इक्वल होगा, इतना होगा twice B C into B D, twice B C ये पूरा और परपेंडिकुलर तक जितना रहेगा बी डी। और यहां ए सी स्क्वायर एक और केस हमारे पास ये वाला है जहां पर ओब्ट्यूज की बात चलती है, A B C, A B C, तो यहां बाहर से पड़ेगा परपेंडिकुलर, तो यहां क्या होगा, ए सी स्क्वायर यहां बड़ा है, जाहिर सी बात है इसमें से कुछ घटाना पड़ेगा तब ये इक्वल होंगे, A B square plus B C square, यहां ये वाला बड़ा है और ये छोटा है, इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा, कितना करेंगे ट्वाइस, फिर वही बी सी इंटू अब यहां ये वाला B D into B D. तो इस तरीके से हम ये भी सोच सकते हैं कि अगर ये दिया हुआ है कि सम एक साइड का स्क्वायर दूसरे साइड के दो स्क्वायर भी दिए हुए हैं, हम ये तय कर सकते हैं कि कौन सी ट्रायंगल राइट ट्रायंगल है, कौन सी ट्रायंगल एक्यूट ट्रायंगल है और कौन सी ट्रायंगल ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है, subject the condition that triangle is possible. जिसको कैसे आप जांचेंगे कि if the sum of the two side of triangle is together greater than the third. इन दो का प्रूफ जो मैंने यहां दे दिया आपके लिए एज होमवर्क में डाल रहा हूं, ये आप खुद कर देंगे, यहां टाइम की थोड़ी बहुत कमी है, लेकिन हम ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हम हमेशा स्क्वायर से ही इसको कर लेंगे। इसको हम जो हम Pythagoras Theorem लेते हैं, इसके साइड्स पे हम कोई भी रेगुलर फिगर बना लेंगे, तो हमेशा जो हाइपोटेन्यूज पर बनने वाली रेगुलर फिगर होगी, मसलन इक्विलेटरल ट्रायंगल फर्ज कर लेते हैं, तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल और यह इक्विलेटरल ट्रायंगल अगर ये दो लेंगे, इन दो का जो एरिया होगा इसके बराबर होगा, या कोई भी और रेगुलर फिगर आप लेंगे तो ये हमेशा बराबर होगा। Hope, so thank you for watching this class. Thank you.